आप सभी लोग स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल फ्यूचर ओनलाइन क्लासेस में आज हम इस वीडियो में डियलेड इंट्रेंस एक्जाम 2023 के लिए सोशल साइंस के भारतिय इतिहास के चैप्टर वन जिसमें हम लोग सिंदू घाटी सभ्यता से रिलिटेड जो है महत्पून प्रस्ण करने वाले हैं जिसमें 50 से भी ज़्यादा अधिक प्रस्ण करने वाले हैं और मैं वही प्रस्ण करवाऊंगा जो आपके एक्जाम में आ सक किजेगा और बेल आइकन को प्रेश करकर अपने दोस्तों के साथ वीडियो को सेयर किजेगा ताकि अधिक से अधिक बच्चों को मदद मिल सके चलते हैं प्रस्ण के उपर यहां पर आपका पहला प्रस्ण है कि हरप्पा सभ्यता का सरवादिक मन्यता प्राप्त काल है अप्शन नहीं पढ़ूँगा आप लोग खुद अप्शन देख लिजेगा क्योंकि अप्शन बताऊंगा तो काफी समय लेट हो जाएगा इसलिए जो है आपको कम समय में बेहतर त्यारी करना है तो आप अप्शन यहां पर चार देख रहे हैं तो हरपा सभ्यता का स्रवा आमिया की सभ्यता चीन की सभ्यता ग्रिक की सभ्यता तो सिंदु घाटी सभ्यता की जो सभ्यता था वो मतलब ग्रिक के सभ्यता के समकालीन नहीं था समझ गये तो इसका एंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका डी हो जाएगा अगला यहां प्रस्ण आपका है कि सिंदु घ सिंदुगाटी सभ्यता जो है कहां तक ब्रिष्टित थी तो मैं आपको बता दू कि सिंदुगाटी सभ्यता जो है पंजाब राजस्थान गुजरात उत्तर प्रदेश हड्याना सिंध और बरुजिस्तान तक जो है ब्रिष्टित था तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका सुर्ण कोटदा से मिला था कहां से मिला था सुर्ण कोटदा से तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका यह हो जाएगा समझ गया अगला यहां प्रशन आपका है कि सिंदुगाटी सभ्यता जो इस्तल काली बंगन है वह किस परदेश में है option यहां पर है राजस्थान गु और आप सभी लोग कमेंट भी किजेगा वीडियो को पूरा देखेगा अपने दोस्तों के साथ सेर भी किजेगा अगले प्रशन के और बढ़ते हैं तो अगला प्रशन यहां पर है कि निमलिकित में से किस प्रदार्थ का उप्योग हरपा कालीन के मुहरों मुद्राओं नि लोहा तो मैं आपको बता दू कि निमलिकित में से जो है जो हरपा वासी लोग थे वह जो है मुहरों बनाने के लिए या मुद्राओं के निर्मान के लिए मुख रूप से जो है वह सेल खड़ी सेल करी का जो है पड़ियोग करते थे समझ गए अगला यहां प्रशन आपका ह लोहा तो मैं बता दू कि जो हरपा सभयता है वो आपका कांसे यूग की है समझ गये कांसे यूग की है तो इसका एंसर क्या हो जागा ओपन आपका ए हो जाएगा अगला यहां प्रशन है कि सिंदुघाटी सभयता के लोग का मुख व्यवसाई क्या था यहां प्रॉप्शन देखेगा सिंदुगाटी सभ्याता का जो लोग थे उनका मुख विवसाई क्या था वेपाड, पसुपालन, सिकाड, क्रीसी तो उसका जो मुख मतलब विवसाई था सिंदुगाटी सभ्याता के लोगों का वो था क्रीसी और पसुपालन समझ गए तो इस इतना लेगाएगा फिर वो बाद में जो एक क्रिसी करना शुरू की है समझ गए दोनों इसका एंसर चाहिए हो सकता है अगर यह confusion है तुरह देख लिजेगा अपलों यह confusion है देख लिजेगा समझ गए अगला यहाँ प्रस्ण है कि हरपा सभ्यता के निवासी थे कैसे थे हरप यहाँ प्रस्ण है कि सिंदुगाटी के घर किसके बने बनाई जाते थे सिंदुगाटी सभ्यता जो थी उसमें घर कैसे बनाई जाते थे किस चीज से बनाई जाते थे इट से बास से पत्थर से या लकडी से तो मैं आपको बता दू कि सिंदुगाटी सभ्यता के जो घर थे वह आपके जो है निमलिखित में से जो है इट से बनाए जाते थे समझ गए याद रखे गए इट से अगले प्रश्ण क्यों बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखिए अगला प्रश्ण यहाँ पर है कि हरपा वासी किस वस्तु के उत्पादन में सरोपर्थम थे अगला यहाँ प्रश्ण की निमलिखित विद्वानों में से हरपा सभ्यता का सरोपर्थम खोज करता कौन थे अगर आपसे प्रश्ण पूछ ले कि हरपा सभ्यता को किसने सरोपर्थम खोजा था तो आप सभी लोग अराम से लगाएगा दयराम सहनी जिन्होंने जो है हरपा सभ्यता का खोज करता कहा जाता है तो इसका answer option आपका D हो जाएगा समझ गए अगला यहाँ प्रश्ण के लोग के माप और तॉल के परिचित थे यह कोज कहा पुदे थी संद्धु घटी सव्यता में मापतॉल अधी के बारे में जनकारी था कि नहीं था तो यहां खोज जो है शिद कर दिया गया कि उससे में भी जो था मापतॉल की बाद थी कि यह कहां पर खोज आ गया था कहां पर इसका साक्षे मिला था त पंदर नमर के यहां पर एंसर क्या है देख लेते हैं पंदर नमर यहां पर question देख लिजे एंसर तो हैं ही इसमें यहां पर दो option छूट गया है C और D देख लिजे छूट गया है कोई दिक्कत नहीं है इसका answer A B में सही कोई होगा हरपा कालीन समाज की स्वर्गों में विवक्त था अगर आपसे पूछ लेगा कि हरपा कालीन के जो समाज था वो कैसे वर्गों में वाजी था तो पहला विद्वान, योद्धा, वेपारी और स्रमिक ये चार लोग बटे हुए थे हरपा सभ्यता में समझ गया, तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका B हो जाएगा अगले प्रस्ण क्यों बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए, अगला प्रस्ण यहाँ पर है कि सिंदु सभ्यता का सरवादिक उप्युक्त नाम क्या था हरपा सभ्यता, सिंदु सभ्यता, सिंदु घाटी सभ्यता इन में से कोई नहीं, बताएगे क्या था तो ध्यान प्रोवक आप देखिएगा कि सिंदु घाटी सभ्यता का जो आपका सरवादिक के उप्युक्त नाम जो था वो हरपा सभ्यता था तो इसका answer option आपका ए हो जाएगा, अगला यहाँ प्राशन है कि निमलेखित में से कौन से लक्षन सिंदु सभ्यता के लोगों का सही चितरन करता या करते हैं बताएगे, कौन सा लक्षन पहला option है, उनके विसाल, महल और मंदिल होते थे, क्या यह बात सही है कि गलत है आप सभी लोग बताएगा, तो यह गलत है क्योंके उनके पास विसाल, मंदिल नहीं होते थे वे देवी, देवताओं को दोनों को पुजा करते थे यह बात जो है सही है वे यूद में घोडा, द्वारा खीचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे नहीं भाई, तो इसका एंसर हो जागा option E, मतलब नेखित में से कौन सा लक्षन सिंदुगाटी लोगों का सही विचितरन करता है तो वह केवल यह है कि वे दोनों मतलब देवी और देवताव दोनों का पुजा करते थे तो इसका एंसर option आपका E हो जागा समझ गए अब यहाँ पर important प्रस्ण कि सिंदुगाटी सभ्याता की खोज जो है किस वर्स हुई थी तो याद रखिएगा आप सभी लोग कान खुल के सुन ले कि सिंदुगाटी सभ्याता की खोज जो है 1921 में हुआ था दयाराम सहनी ने किया था समझ गए सिंदुगाटी सभ्याता का खोज जो है 1921 इस्वी में दयाराम सहनी ने किया था समझ गए अगला यहाँ प्रस्ण देखिया कि हरप्पास अभ्यता के बारे में कौन सी उचित सही है बताए पहला है उन्हें अवो और स्वो मेग की जनकारी थी गाय उनके लिए पवित्र थी उन्होंने पसुपती का समान करना आरंब कर दिया उनकी संस्कृति समानने इस्तिर नहीं थी बताए क्या यहाँ पर सही है पर आगला प्राश्न है कि हरप्पा के लोगों की समाजिक पधिती थी कैसी थी उचित संब्दाबादी या की हो जाएगा option आपका A हो जाएगा अगला यहाँ प्रस्न है कि सिंधु का नखिलिस्तान बाग हरपा सभ्यता के किस पुर्वा एस्तल को कहा जाता है बताइए सिंधु का नखलिस्तान बाग किस पूरा एस्तल को कहा जाता है option में हरपा, मोहन जोद्रो, काली, बंगा, लुथल ये 4 important है याद रखिएगा तो समझ गए तो इसका जो answer होगा वो हो जाएगा option B मोहन जोद्रो को कहा जाता है सिंदू का नखलिस्तान, समझ गए अगला यहाँ प्रशन है कि हरपा सभयता कि संपुर्ण छेत का आकार किस परकार का था काफी important प्रशन बार बार इससी के गिजाब में पूछाता है और आपके deal it के रिए काफी important है कि हरपा सभयता कि संपुर्ण छेतर का जो आकार था वह था आपका तिर्भूजकार समझ गए कैसा था आपका तिर्भूजकार था मतलब ट्रेंगल कि तरह इस तरह था ट्रेंगल कि तरह हम लोग बोल सकते हैं समझ गए तो इसका answer option C हो जाएगा अगले प्रशन क्यों बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए अगला प्रशन आपका यहाँ पर है कि हरप्पा के लोगों की समाजिक पधिती थी अभी उपर आपने देखा है कि हरप्पा के लोगों की जो समाजिक पधिती थी वह कैसी थी तो उचित शंतावादी , समझ गया ूचित समतावादी इसका answer option ही हो जागा वही प्रस्ण आ गया क्या यहां पर जी आगएं यहां पर देखिए किस नमर का सिंदू का नाखली स्तान अभी हमने बताया है कि किस को कहा जाता है अगला प्रस्ण हरपा से भ Ό bisogner ता वो कह साता तो तुय भूजा कार था समझ गये यह न पर हो गया उपर अभी जस्ट आया था यह तीनों रिपीट हो गया फिर से आगे बढ़ते हैं तो वगला यहां पर देख लिए तेइस नमा प्रस्ण सुची वान और सुची टू को सुम्मेलित कीजिए अब यहां पर आपको बताना है कि कौन सा जगा जो है किस नदी पर इस्तित है मैं आपको बता दू कि हरपा जो है वो आपका जो है रावी नदी के तटपर इस्तित है समझ गए अगर हम बात कर लें यहां पर हरपा की तो तो हरपा रावी नदी के तटपर है मोहन जुद्र जो है आपका यह सिंधु नदी के तटपर है लोथाल आपका जो है भोगव हल के जोते गए खेत का साक्षे कहां मिला था? देखे, हर अपा सभ्यता के अंतरगत जो है हल के जोते गए खेत का जो साक्षे है वो कहां से मिला था? तो मैं आपको बता दू रोपन, लोथल, काली बंगा, वाना वली तो इसका जो एंसर हो जाएगा वो option अपका C हो जाएगा कि काली बंगा से हल की जोते हुए खेत का सक्षे मिला था समझ गए इसका answer option अपका C हो जाएगा अगला यहाँ प्रस्ण हैं कि सधेव सभ्यता के इंटो का अलंकरन जो है किस अस्थान से मिला वनावली बता है क्हां से मिला तो देखिए इसका जो एंसर हो जाएगा वो option आपका A हो जाएगा काली बंगा से मिला था इटो की साक्षे समझ गए अगला यहाँ प्रस्ण आपका है 26 नंबर मोहन जोद्रो कहां पर इस्तित है बताइए पंजाब, सिंदू, गुजरात, उत्तर परदेश तो मैं आपको बतादू कि मोहन जोद्रो जो है यहाँ आपका जो है सिंदू, पंजाब में इस्तित है समझ गये, सिंदू, पंजाब और पाकिस्तान की बॉर्टर के आसपस है तो यहाँ पर है तो इसका एंसर क्या हो जागा, option आपका B हो जाएगा अगले प्रश्न को देखते हैं, तो यहाँ देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है कि सिंदू सभ्यता के वरिहत इस्नानगर पाया गया, मोहन जोद्रो में, हरप्पा में, लोथल में, काली बंगा में, बताइए तो सिंदू सभ्यता के जो विडियाद इसनानगर पाया गया, काफी important प्रशन याद रख लिजेगा, पूछ लेता है कि सिंदू सभ्यता का विडियाद इसनानगर कहां पाया गया था, मोहन जुद्रो हरप्पा, लोथल या काली बंगा में, तो मैं आपको बता दू कि यहाँ मोहन जुद्रो में पाया गया था, समझ गया, तो इसका एंसर क्या हो जाएगा, option आपका, next यहाँ प्रशन आपका 28 नंबर है कि सिंदू की मुद्रा में किस देवता का समतुले चितरांकन मिलता है, जो सिंदू घाटी सभ्यता का जो मुद्रा होता है, मतलब पैसा होता है, तो उसके उपर जो है, किस भागवान का साक्षे मिलता है, तो देखिए, सिंदू घाटी सभ्यता के लोग जो थे, वहाँ पर देवी और देवताओ, दोनों का पूजा करते थी, तो आप सभी लोगों को मैं बता दू कि वहाँ के जो मुद्रा होती थी, उस पर आधर सिव, मतलब आधर सिव का जो है, चित्र मुल्यांकन मिलता था, तो इसका answer क्या हो जाएगा, option आपका A हो जाएगा, समझ गए, अगला यहाँ प्रस्ण आपका है कि निमलिखित में से कौन सा हरपा कालीन इस्तल गुजरात में है, अब यहाँ पर बोला है कि निमलिखित में से आपका कालीन इस्तल जो कि गुजरात में इस्तित है, वो आपका जो है लोथल है, लोथल गुजरात में है, याद रखेगा, समझ गए, सबसे महत्यपून कोर्ष्ण, यह जो कि एकजाम में आहीं गाए हीं आएगा, समझ गए, कि मोहन जुद्रो का इस्थानीये नाम क्या जो है, अलग नाम में क्या कहते थे, तो आप सभी लोग कान खुल के सुनने जी और याद कर लिजेगा, कि मोहन जुद्रो को मांट ओफ डेथ, मतलब मांड ओफ डेथ कहा जाता था, कि मिर्तिको का टीला, क्योंकि यहाँ पर मिर्तिको का टीला, मतलब बहु सारे यहाँ पर यह प्रस्ण को देखा है, कि हरपा सभ्यता का जो प्रचलीत नाम था, वह सिंदु घाटी सभ्यता था, क्या था? सिंदु घाटी सभ्यता, याद रखेगा, सिंदु सभ्यता नहीं, सिंदु घाटी सभ्यता, अगला यहाँ प्रस्ण है कि सैंधाव एस्थलो के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निमलिखित में से किस पसु का सरवाधिक उतकिर्न हुआ मतलब कि जो सवेधानी के स्थलों से उतकनन से प्राप्त मोहर मिला वो जो है किस पसु का सरवाधिक उतकर्नन हुआ सेर का, घोरा का, बैल का, हाथी का बताईए तो मैं आपको बता दू कि जहां से उत्कनन हुआ तो वहाँ पर जो है सबसे दाज जो है बैल का मतलब मिला था बैल पस्यू का जो है सरवाधिक उत्किर्न हुआ समझ गये अगले प्रशन क्यों बढ़ते हैं तो यहां देखिए अगला यहां प्रशन आपका है कि सिंदु घाटी सभ्यता जानी जाती है बताए किसली जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए मोहन जोदरो एवं हरपा के लिए अपने क्रीसी संबंधित काड़ियों के लिए अपने उद्योग के लिए, तो देखे, सिंदु घाटी सभ्यता जो है, वो अपने जो है, अपने नगर नियोजन के लिए जाने जाती है, जो उसका नगर का निर्मान किया गया था, जो उसका घर का निर्मान किया गया था, काफी बेहतर तरी के सी किया गया था, तो उसके लि लोथल जो है राजिस्थान में इस्तित है, अगला यहाँ प्रस्ण है कि भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना सहर था, यहाँ पर देखिए हरपपा, पंजाब, मोहन जुद्रो, सिंध, तो मैं आपको बता दू कि भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना सहर जो थ संस्कृति से वैदिक सहितकारों में और चांदी के आहत मुद्राओं में तो देखिए भारत में चांदी की उपलबदता की जो प्राचिंतम साक्षे मिले थे वो आपके जो है परस्मी भारत के ताम पासान संस्कृति से समझ गए तो इसका एंसर आपका बी हो जाएगा समझ अगले प्रस्न क्यों बढ़ते हैं तो यहां पर अगला प्रस्न है की मांडा किस नदी के किनारे इस्तित है देखिए मांडा एक जगह है जो की कहा पर इस्तित है आप लोग बताए मुझे तो मांडा जो है चेराओ चेनाब चेनाब नदी के किनारे जो है इस्तित याद जाए गा समझ गये आप सभी लुग निवेदन है कि क्लास अच्छा लाइएगा तो क्लास को लाइक कि جएगा बेल आइकन को प्रेस किजए या आलम गीरम पूर में तो इसका एंसर हो जाएगा option A धौला वीरा में पता चलता है कि हरपा में एक उन्नत जल्प परबंधन परनाली भी है समझ गये अगले प्रशन के और बढ़ते हैं तो यहां देखे अगला प्रशन यहां पर आपका है कि 42 नमर हरपा के मिट्टी के बर पर जो समाने जो रंग का उपयोग हो रहा था वो लाल हो रहा था तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका A हो जाएगा अगला यहां प्रशन है कि सिंदू सभ्यता निमलिखित में से किस यूग में पढ़ता है एतिहासिक काल प्रग एतिहासिक काल उत्तर प्रग एतिहास अगला यहाँ प्रस्ण आपका है कि सिंदु घाटी सभ्याता के विक्सित अवस्था में निमलिखित में से किस इस्थल से घरों के कुए के अवस्थेस मिले हैं मतलब सीधा सिधा सिधा सवाल आपसे पूछ लेगा कि सिंदु घाटी सभ्याता में घरों के कुए जो है मतलब क इस इस्तल से घड़ों में कुए के अवसेस मिले है अप्शन है आपका हरप्पा, काली बंगा, लोथल, मोहन जुद्रों तो मैं आपको बता दू कि घड़ों में कुए के साक्ष दू है आपके मोहन जुद्रों से मिले है समझ गये मोहन जुद्रों याद रखिएगा अगला प्रश्ने की सिंदुखाटी सभ्यता के खोज निकालने में जिन दो भारतियों का नाम जुरा है वो कौन है तो पहला उपर आपने देखाए के सिंदुखाटी सभ्यता की खोज जो है दयाराम स्वहनी ने और राखा लाल दास बनर जी ने किया था तो इसका एंसर हो जाएगा option आपका यही समझ गए अगर दोनों पूछे तो दयाराम स्वहनी और राखा लाल दास समझ गए याद रखेगा 1921 इसवि में किया था अगला यहाँ प्रस्न देखिए तो यहाँ अगला प्रस्ने की रंगपूर जहां हरपा की समकाली निस्तल थी वो कहा पड़े प्रस्ने की हरपा यहों मोहन जुद्रों की पूरततित्विकित खुदाई के प्रभावी थे रपा यहाँ में जो खुदाई हुई थी उसके प्रभारी कौन थे पहला option लेका जर शर जौनर सल्लॉड कोlles कि और टाई तो बताएena क्या था मैं आपको बता दूकि-बहर अपक की आक्रिती जो मुहर पर मिलती है जिसे ग्यात होता है कि सिंदु घाटी यों मेसो पोटामिया की सभ्यताओं के मध्य वेपारिक संबंद थे बताइए घोड़ा का गधा का बैल का हाती का तो मैं आपको बता दू यह प्रस्ण अभी मैंने उपर किया है कि बैल का साक्षे प् थे समझ गये अगला यहां प्रस्ण है कि सिंदु घाटी के लोग जो है विश्वास करते थे किसमें तो सिंदु घाटी सभ्यता की जो लोग थे वह जो है मात्री सक्ती में विश्वास करते थे और वहां के लोग जो है देवी देवताओं दोनों को पूजा करते थे नेक्स समुद्र तर्टे इस्तल परिस्तित नहीं है समझ गे तो इसका answer option आपका D हो जाएगा अगला यहाँ प्रशना आपका है कि निमलिखित में से कौन मोहन जुद्रों की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है तो निमलिखित में से सबसे बड़ी मोहन जुद्रों की जो इमारत मान ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पदती अपनाई थी तो हड़ाप्पा कालीन के नगरों के लोगों नगरों में लोगों के विश्वास के लिए निमलीखित में से जो है मैं आपको बता दू कि वह जो है ग्रीड पदती में अपनाई थी समझे ग्रीड पदत तो मैं आपको बतादू कि जिक्र नहीं हुआ है बाकी आपका हाथी गेंडा और बाग का हुआ है समझ गये अगला यहां प्रशन है कि हरपावासी किस धातू से परचित नहीं थे तो हरपावासी जो थे वह लोहा से परचित नहीं थे याद रखेगा अगर कोई पूछले प्रशन कि हरपावासी जो थे किस धातू से परचित नहीं थे तो लोहा से नहीं थे आयरं से नहीं थे बाकी सोना चांदी तामबायोम कांसा टीनेयोम सीशा से थे समझ गये अगला यहां प्रशन है कि निमलिखित में से किस एस्थल से यूगल स्वाधान मतलब की संसकार का परमान मिला कुंतांसी धोला वीरा लोथल काली बंगा तो इसका जो एंसर होगा वो अप्सन आपका सी हो जाएगा लोथल बंगा से मिला समझ गये अगला यहां प्रशन है कि कपास के उत्पादन सरोपर्थम सिंदु छेत्र में हुआ जिसे ग्रिक का स्थान के लोगों ने किस नाम से पुकारा सिंदन कोटन ए भी दोनों हरप्पा बताएं तो देखे उसको जो है जो आपके ग्रिक और इनान के जो मतलब लोग थे वो जो है सिंदन के नाम से पुकारा समझ गये तो इसका एंसर ऑप्शन ही हो जाएगा अगला यहां प्रशन तो बताएं कहां से प्रप्थ हुआ तो मैं आपको बता दू किया जो है दैमावाद से प्रप्थ हुआ समझ गये दैमावाद इसका एंसर हो जाएगा सही अगला यहां प्रशन की हरपा वासी किन किन धात्वस या ओगत मतलब आयात करते थे उत्तरकूटी में दीजिए चा अपावासी लाज वर्द भवन निर्वान समागरी का आयत कहां से करते थे बताईए तो इसका एंसर हो जाएगा option आपका ये हिंदू कुछ छेत्र के आपके बख्याता से समझ गये तो इसका अगला एंसर हो जाएगा option है बद खसा से अगला यहां पर एंसर है अफगानिस्ता में सिंदू घाटी से ब्याता के जो इस्तल है वह आपके जो है मैं आपको बता दू कि वह आपका मुंडी गाफ और सुथ गोई है तो इसका एंसर option A और C हो जाएगा A और B मतलब option C हो जाएगा समझ गये अगले प्रस्ण क्यों बढ़ते हैं आप कुछ पर और प्रस्ण है देख लेते हैं फिर आपके जो है खत्म हो जाएंगे बस पांच यह और प्रस्ण है यहां देख लिए अगला प्रस्ण यहां पर है कि मोहन जोद्रों से प्राप्त प प्रसुपति सिव आर्द सिव मोहर के जो है मतलब अंकन हुआ वो जो है आपका व्याद्र और हाथी गेंडा और वैस और यहां पर ही रन सभी का हुआ तो इसका answer option D हो जाएगा अगला यहां प्रस्ण है कि किस हरपाकाली निस्तल से निर्थ करती हुई वाली स्तरी का कांसे मुर्ती प्राप्थ हुआ यह भी महत्ट्र कुन है प्रस्ण पूछ लेता है कि हरपाकाली स्तल से पुझारी की प्रस्तूत मुर्ती प्राप्थ हुई थी निर्थ करती हुई इस तरी की मुर्ती जो है मोहन जोदरो से मिला था और पुजारी की प्रस्तूत मुर्ती कहां से प्रस्तूत मुर्ती अगला यहां प्रस्न है कि किस सिंदु काली नेस्तल से एक इट पर बिल्ली की बिल्ली का पीछा करते हुए कुटो के पंजो के निसान मिले हरपा, मोहन जोदरो, चंद्राहो और लोथल तो इसका जो एंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option आपका C, चंद्राहो से मिला था समझ गया अगले प्रस्न को देखते हैं, जो कि अंतिम प्रस्न 4 बचा हुआ है, यहां देख लिजिए, हरपा काली नेस्तल में अभी तक किस धात्यू का प्राप्ति नहीं हुआ है, अभी यह प्रस्न उपर किया है, कि हरपा वासी जो है तंबा के बारे में, स्वर्ण के बारे में, चांदी के बारे में जानते थे, लेकिन लोहा के बारे में, वो नहीं जानते थे, तो इसका एंसर, जी हो जाएगा, डी सही है, इसका एंसर, अगला प्रस्न, किस प्रस्यू के अवसेस, जो है, सिंदुघाटी सभ्याता से प्राप्त नहीं हुए है, काफी महत्य पुन प्रस्न याद यह सब इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर जो है, सिंदुघाटी सभ्याता में, जो है, घुरा कावसेस मिला, गाय कावसेस मिला, हाती का मिला, लेकिन सेर का नोह है, नहीं मिला, समझ गये, सेर का नहीं मिला, तो इसका एंसर, आप्शन आपका, ए हो जाएगा, अगला यह लेकित में से कौन सा एक हरपा एस्तल नहीं है, तो चंद्राहो, कोट दीजी, और देशलरपूर, यह सब क्या है, हरपा एस्तल है, लेकिन सोहरगोवा, यहाँ जो क्या है, कि सोहगोडा जो है, सोगोडा जो है, आपका एस्तल नहीं है, तो इसका एंसर, आप्शन सी हो धन्यवाद आप सभी लोग इसी तरह पढ़ाई करते रहें मलना आके और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा लाइक किजिएगा सेर किजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद ओके